ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है। दोस्तों, घर में आने वाली मुसीबत से लेकर धन आने तक का संकेत देता है कौवा। जी हाँ दोस्तों, काले रंग का कौवा आपको हर तरह की समस्या हो या धन लाभ हो, मेहमान आने वाले हों, हर चीज़ का कौवा पहले ही संकेत देने लगता है। भूल कर भी कौवे के इन संकेतों को अनदेखा आपको नहीं करना है। चलिए दोस्तों, जानते हैं वो कौन से संकेत है जो कौवा हमें देता है। उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कौवे को सामान्यतः अतिथि आगमन का सूचक और पितरों का आश्रय स्थल माना जाता है। पुराणों की एक कथा के अनुसार इस पक्षी ने अमृत का स्वाद चख लिया था, इसीलिए मान्यता के अनुसार इस पक्षी की कभी स्वाभाविक मृत्यु नहीं होती। कोई बीमारी और वृद्ध अवस्था में भी उसकी मृत्यु नहीं होती है। इसकी मृत्यु आकस्मिक रूप से ही होती है। वैसे कौवे को शनि और पूर्वजों का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए शनि को शांत रखने के लिए कौवे को रोटी खिलाई जाती है। शनि दोष से बचने के लिए माना जाता है कि कभी भी कौवे को किसी चीज़ से मारना नहीं चाहिए। अगर ये छत पर रखा पानी पी रहा है तो भी इसे एकदम नहीं उड़ाना चाहिए। ज्योतिष और भविष्य वक्ता भी इस बारे में बात करते हैं और कहते हैं कि कुछ चीज़ों का संकेत देने के लिए कौवा बहुत ही उपयुक्त है, जिसकी जानकारी काफ़ी कम ही लोगों को होती है और जो थोड़े बहुत लोग जानते हैं कि वो इसकी काव काव को केवल अतिथियों के आगमन तक ही जोड़कर देखते हैं, जबकि उनके अनुसार वास्तव में कौवा हमें बहुत ही गुण रहस्यों या ये कहूँ कि हमारे साथ होने वाली घटनाओं की जानकारी हमें पहले ही दे देता है। सबसे पहले बात करते हैं अगर कौवा पानी पिए तो। देखिए, अगर घर के अहाते में रखे किसी भी पानी से भरे पात्र पर कौवा आकर बैठ जाता है तो यह धन लाभ का संकेत होता है। यह बताता है कि निकट भविष्य में आपको आय के नए स्रोत मिल सकते हैं। यह परिवार में समृद्धि आने का संकेत भी देता है। नेक्स्ट है आपका रोटी का टुकड़ा लिए हुए कौवा। देखिए, मुंह में रोटी का टुकड़ा या खाने की कोई भी वस्तु लिए अगर कौवा आपकी छत पर या घर के अहाते में बैठे तो समझे कि जल्दी ही कोई बड़ी मनोकामना पूर्ण होने वाली है। कौवे की आवाज़। कौवा अगर शांत स्वर में बोले तो माना जाता है कि पार्टनर के साथ संबंधों में मधुरता आती है। वहीं अगर यह सिर ऊपर करके कर्कश स्वर में लगातार आवाज़ निकाले तो यह आने वाली मुसीबत का संकेत होता है।
अगर कोए आपस में लड़ें, देखिए माना जाता है कि अगर कोए का झुंड आकर आपस के में लड़ता है और आपके घर में आकर बैठता है और फिर वो लड़ने लगते हैं तो समझिए कि घर के मालिक पर विपत्ति आने लगती है। अगर कुआं लाल रंग की वस्तु डाल दे, देखिए यदि कोई कुआं सुबह सुबह व्यक्ति के आगे आकर लाल रंग की वस्तु डाल दे तो यह कहा जाता है कि आपको जेल होगी। कुछ और मान्यताएं भी हैं जो कुएं से जुड़ी हुई हैं। कुएं के अंडों की संख्या से भी शुभाशुभ की भविष्यवाणी की जाती है। यदि कुआं मादा एक ही अंडा दे तो इसे कारुण कहा जाता है। इससे अच्छी वर्षा व अच्छी पैदावार के संकेत होते हैं। यदि दो अंडे दे तो इसे अग्नि कहा जाता है। ऐसी स्थिति में अल्प वर्षा होती है, खेतों में डाला गया बीज अंकुरित नहीं होता और लोग दुखी रहते हैं। तीन अंडों को वायु कहा जाता है। यह भी शुभ संकेत नहीं माना जाता है। फसल को पशु पक्षी नष्ट कर देते हैं। कौवा यदि चार अंडे दे तो इसे इंद्र कहा जाता है। इसे अत्यंत शुभ माना जाता है। यात्राओं में विचार यात्रा करने से पहले कौवे को दही चावल का भोग लगाने से यात्रा सफल होती है। यदि कौवा बाईं तरफ से आकर भोग का ग्रहण करता है तो यातना निर्विघ्न संपन्न होती है। यदि कौवा पीठ पीछे से आता है तो प्रवासी को लाभ होता है। दाईं तरफ से उड़कर बाईं तरफ आ जाए तो भोग ग्रहण करे तो यात्रा में सफलता मिलती है, अन्यथा विपरीत फल मिलता है। यदि कौवा सामने से आकर भोग ग्रहण करे तो पैर से सिर खुजलाए तो कार्य सिद्ध होता है। यदि भोग ग्रहण कर उड़कर कुएं की पाल पर जाकर बैठ जाए, नदी तट पर जाकर बैठ जाए या जलपूर्ण घट पर बैठ जाए तो खोई वस्तु मिलती है। मुकदमे में जीत होती है, वह धन धान्य में भी वृद्धि होती है। अगर हवेली अथवा अटारी पर या हरे भरे वृक्ष पर जा बैठे तो अकस्मात धन लाभ होता है। यदि कौवा अपनी चोंच में फल, रोटी, मांस का टुकड़ा दबाए दिखाई दे तो अभीष्ट कार्य की सफलता होती है। यदि आप देखते हैं कि गाय की पीठ पर बैठकर कौवा अपनी चोंच रगड़ रहा है तो उससे उत्तम भोजन की प्राप्ति होती है। सूखा तुनका अपनी चोंच में लिए दिखे तो धन लाभ होता है। कुएं की चोंच में फूल पत्ती हो तो मनोरथ की सिद्धि होती है। कौवा अनाज के ढेर पर बैठा मिले तो धन लाभ होता है और गाय के सिर पर बैठा मिले तो प्रियजनों से भेंट वार्ता होती है। तो ये थी कौवे से जुड़ी कुछ जानकारी। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट बॉक्स में ओम श्री गणेशाय लिखना मत भूलिएगा। ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों।